आज मैं लेकर के आई हूँ आप सबके लिए बहुत ही टेस्टी kathal ki sabji की recipe. झटपट से ये प्रेशर कुकर में बन करके तैयार हो जाती है, साथ में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। उससे पहले welcome to amazing kitchen recipes. अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। तो यहाँ पे kathal ki sabji बनाने के लिए मैंने ½ kg kathal ली है, इस तरीके से कट करके ली है। साथ में गर्म पानी लिया है, थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ और kathal को गर्म पानी में डाल करके 10 मिनट के लिए रख देंगे। तो सारी kathal गर्म पानी में डाल देंगे और एक बार इस तरीके से मिक्स कर देंगे और बस अब इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। अब यहाँ पे मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जिसमें एक चम्मच जीरा लिया है, तीन चम्मच खड़ा धनिया, आधा चम्मच सौंफ, काली मिर्च के कुछ दाने और कश्मीरी खड़ी लाल मिर्च ली है। अब फ्लेम ऑन करके पैन चढ़ा लिया था, इसमें मैंने खड़े मसाले डाल लिए हैं, लेकिन मसालों को ज़्यादा देर तक भूनना नहीं है, केवल आधे मिनट तक मसालों को इस तरीके से बस थोड़ा सा सौते कर लेना है, हल्के से गर्म हो जाए मसाले। और इसमें अब कश्मीरी खड़ी लाल मिर्च भी डाल लेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे भी हल्का सा गर्म कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें बहुत अच्छे से पिस जाएं। और बस अब इन्हें निकाल करके रख लेंगे एक प्लेट में और हल्का सा ठंडा करेंगे प्लेट में डाल करके। और अब इन्हें मैं डाल रही हूँ ग्राइंडिंग जार में और इन्हें पीस करके इनका एक पाउडर बना लेंगे। तो मसालों को ज़्यादा भूनना नहीं है, बस उतना भूनना है जितने में मसाले अच्छे से इस तरीके से पिस जाएं। तो यहाँ पे मसाले पिस करके तैयार हो गए हैं, इन्हें साइड में रखते हैं। अब प्रेशर कुकर में मैं डाल रही हूँ सात से आठ बड़े चम्मच सरसों का तेल। सरसों के तेल को धुआं निकलने तक मैंने गर्म किया और kathal को पानी में से मैंने निकाल लिया था। तो अब सारी kathal इस तेल में डाल देंगे और तेल में डाल के kathal को बहुत अच्छे से भूनना है। और kathal को मैंने उबाला नहीं है क्योंकि मैं प्रेशर कुकर में ही बना रही हूँ, इसलिए kathal को मैं डायरेक्ट इस तरीके से तेल में अच्छे से भून रही हूँ। kathal को आपको बहुत अच्छे से भूनना है, इस तरीके से बीच-बीच में उसे चलाते रहें और एक गोल्डन सा कलर आने तक, एक गोल्डन सी कोटिंग आने तक kathal को अच्छे से भून लेना है। Kathal जितने अच्छे से भुनती है ना सब्जी में, उसका जो स्वाद है उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो बस kathal को इस तरीके से बीच-बीच में चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे ताकि चारों तरफ से kathal इस तरीके से अच्छे से भुन जाए। तो यहाँ पे kathal बहुत अच्छे से भुन करके तैयार हो गई है। अब मैं गैस की फ्लेम ऑफ कर रही हूँ और इसे निकाल करके एक प्लेट में रख दूंगी। अब इसी प्रेशर कुकर में मैंने पाँच बड़े चम्मच सरसों के तेल को गर्म कर लिया है। इसमें डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच जीरा, साथ में दो तेज पत्ता, दालचीनी का एक टुकड़ा, साथ में दो हरी इलायची, एक बड़ी इलायची फ्लेम बिल्कुल लो रखें, जब भी खड़े मसाले डालें थोड़ा सा सौते कर लेंगे। और इसमें अब मैं डालूंगी चार प्याज। चार मीडियम साइज की प्याज ली है मैंने, प्याज को बिल्कुल रफली चॉप करके लिया है। और प्याज को अभी आपको दो से तीन मिनट तक भून लेना है। तो इस तरीके से लगातार चलाते हुए प्याज को भून लें। फ्लेम मैंने मीडियम हाई कर ली है। अब यहाँ पे प्याज जल्दी से भुन जाए इसके लिए इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे और बस मीडियम हाई फ्लेम में लगातार चलाते हुए प्याज को भून लेंगे जब तक जब तक कि इस तरीके से हल्का सा कलर ना चेंज लगने लगे। अब इसमें डाल रही हूँ डेढ़ बड़े चम्मच कुटी हुई अदरक, लहसुन और हरी मिर्च और अच्छे से भूनेंगे। तो सारी चीज़ों को बस लगातार चलाते हुए भूनना है जब तक जब तक कि एक लाइट ब्राउन सा कलर ना हो जाए। इसी के साथ में इसमें दो सूखी लाल मिर्च भी मैं ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो इसे बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। साथ में डाल रही हूँ दो चुटकी हींग, ज़्यादा नहीं डालना है, केवल दो चुटकी हींग ही डालना है। और अब सारी चीज़ों को अच्छे से भूनेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्याज और अदरक लहसुन सब बहुत अच्छे से भुन गए हैं और एक लाइट ब्राउन सा कलर हो गया है। तो इसमें अब मैं डाल रही हूँ तीन टमाटर। टमाटर को भी बिल्कुल रफली चॉप करके मैंने डाला है और टमाटर डाल लिया है। तो अब डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने से क्या होगा, टमाटर जल्दी से भुन जाएंगे और पक जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने नमक डाला और नमक डालने के बाद दो मिनट तक टमाटर को अच्छे से मैंने भूना। और अब इसमें पिसा हुआ मसाला डाल लेंगे जो पीस करके रखा था। तो मैंने पूरा मसाला इसमें डाल लिया है। और अब मसालों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें एक कप से थोड़ा सा कम पानी डाल लेंगे। पानी डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब मसाले, टमाटर, प्याज बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं और पक जाएं, इसके लिए प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे और एक विसल आने तक इसे पका लेंगे। तो यहाँ पे एक विसल आने के बाद फ्लेम ऑफ कर देंगे और प्रेशर निकलने के बाद इसे खोलेंगे। तो आप देखेंगे कि मसाले बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, मतलब सारी चीज़ें प्याज, टमाटर, मसाले सब बहुत अच्छे से पक जाते हैं। और बस अब इन्हें इस तरीके से मैश कर लेंगे और मैश करते हुए इन्हें अब भून लेंगे जब तक जब तक कि मसाले हल्के से सिंक ना हो जाएं और उनमें से ऑयल ना सेपरेट दिखने लगे, बिल्कुल इस तरीके से। तो मसाले बहुत अच्छे से भुन गए हैं। इसमें डाल रही हूँ मैं आधा छोटी चम्मच अमचूर पाउडर, इसी के साथ में एक छोटा चम्मच garam masala पाउडर और एक छोटा चम्मच जितना ही भुनी हुई kasuri methi. तो क्रश करके आपको डालना है हल्का सा और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे बस ये kathal ki sabji का मसाला बिल्कुल तैयार हो गया है। तो इसमें अब थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देंगे और धनिया की डंठल भी ज़रूर ऐड करें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है उनसे और बहुत ही अच्छी खुशबू आती है सब्जी में से। अब यहाँ पे मैंने फ्राई की हुई कटहल भी ऐड कर दी है। अच्छे से बस मिक्स करना है आपको।
और इसमें अब डालेंगे गरम पानी। तो जिस हिसाब से आपको पतली गाढ़ी सब्जी चाहिए हो उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे लगभग मैंने तीन कप के करीब पानी डाला है और पानी डाल करके बस अब बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और इसी टाइम पे हल्का सा आप सब्जी को टेस्ट कर लें कि कहीं नमक तो कम नहीं है, अगर कम लगे तो आप थोड़ा ऐड कर सकते हैं। अब जो भी खड़े मसाले इसमें दिख रहे हैं उन्हें निकाल देंगे क्योंकि उनका सारा फ्लेवर सब्जी में आ चुका है। तो बस यहाँ पे मैंने सारे खड़े मसाले निकाल दिए हैं और अब ढक्कन लगा करके प्रेशर कुकर का दो विसल आने तक सब्जी को पका लेंगे। तो पहले आप दो विसल आने तक ही पकाएं और बाद में फिर चेक करके देख लें, अगर ना पकी हो तो फिर एक विसल और लगा दें, लेकिन पहले ही आप तीन चार विसल आने तक सब्जी को ना पकाएं। तो बस दो विसल यहाँ पे आ चुकी हैं। तो बस अब मैं फ्लेम को कर रही हूँ ऑफ और इसे ठंडा होने दूंगी। तो बस जब प्रेशर निकल जाए ना तो अब चलिए चेक करते हैं कि कटहल पक गई है कि नहीं। तो यहाँ पे सब्जी बहुत ही टेस्टी दिख रही है, तो चलिए चेक करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे कटहल जो है वो बहुत अच्छे से पक गई है, ये देखिए। तो आप भी अपने घर में इस kathal ki sabji को ज़रूर ट्राई करिए इसी तरीके से। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो आप amazingkitchenrecipes को कर लें सब्सक्राइब। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। Thank you for watching video.